किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे मिर्च की उन्नत खेती। सबसे पहले बात करते हैं उन्नत समय के बारे में। तो मिर्च की खेती आप जून जुलाई पर कर सकते हैं और नवंबर दिसंबर पर आप मिर्च की उन्नत खेती कर सकते हैं। बात करते हैं खेत तैयार, तो आप गोबर की खाद कम से कम तीन ट्राली खेत में बिखेर कर खेत को समतल करा के बेड को तैयार करा लीजिए। बात करते हैं उन्नत किस्मों के बारे में, तो आप जो इस वीडियो पर देख रहे हैं ये है वी एन आर की Sunidhi F one hybrid variety. जो आपके एरिया में उन्नतशील वैरायटी हो आप उसका चयन कर सकते हैं। बात करते हैं मिट्टी, तो मिर्च की खेती लगभग सभी प्रकार की मिट्टी में तो की जा सकती है। उपयुक्त जीवाश्म पदार्थ वाली मिट्टी जिसका पीएच मान मृदा का 5.5 से 7.5 के आसपास हो, आप उपयुक्त जीवाश्म पदार्थ वाली मिट्टी पर मिर्च की खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं नर्सरी तैयार, तो 25 से 28 दिनों पर नर्सरी तैयार हो जाती है। प्रो ट्रे पर आप कोकोपिट खाद में एक एक बीजों को भरकर बुआई कर दीजिए। आवश्यकता अनुसार मैंकोजेब का स्प्रे करते रहें और टाइम टाइम से सिंचाई करते रहें। लीजिए, आपकी नर्सरी तैयार हो गई। किसान भाइयों, बात करते हैं प्लांटेशन, तो जिगजैग प्लांटेशन यदि आप कर रहे हैं तो पौधे से पौधे की दूरी दो फीट रखिए और सिंगल लाइन पर आप प्लांटेशन कर रहे हैं तो पौधे से पौधे की दूरी एक फीट रखिए। तभी आपको पौधरोपाई करते समय आप जहां पौधरोपाई कर रहे हैं वहां पर पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए। ड्रेंचिंग कम से कम दो ड्रेंचिंग करें, एक पहले दूसरे दिन करें उन्नीस उन्नीस प्लस ह्यूमिक एसिड की, और दूसरी ड्रेंचिंग तीन से चार दिन पर आपको करना है। बाविस्टिन फंगिसाइड और एन पी के उन्नीस उन्नीस की आप ड्रेंचिंग कर सकते हैं। बात करते हैं सिंचाई, तो ड्रिप लगाइए आप सोलह एम एम पच्चीस माइक्रोन की मल्चिंग पेपर लगाइए और आवश्यकता अनुसार प्रतिदिन या फिर एक एक दिन के अंतराल पर आवश्यकता अनुसार 50 से 80 मिनट तक आप ड्रिप के माध्यम से सिंचाई करें। ग्रोथ के लिए टॉनिक जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो जो ग्रोथ के लिए आप टॉनिक यूज करें सागरिका, पोषक सुपर और बायोवीटा। इसके अलावा फल फूल के लिए फेंटाक प्लस, ईसाबियन या फिर प्लानोफिक्स बहार टॉनिक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं खाद, तो यदि आप बिल्कुल सिंपल खेती कर रहे हैं यानी सिंपल कोई ड्रिप नहीं लगाई, कोई मल्चिंग पेपर नहीं बिछाया, तो आप खाद सामान्य तरीके से खेती के लिए सागरिका दानेदार, एन पी के उन्नीस उन्नीस, जीरो बावन चौंतीस, जीरो जीरो पचास, यूरिया, एस एस पी, पोटास और भी बोरॉन जैसी खादों को आप दे सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आप ड्रिप में खेती कर रहे हैं तो प्लांटेशन से फूल की स्टेज तक उन्नीस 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 घुलनशील खाद और ह्यूमिक एसिड को चलाइए। इसके अलावा फूल की अवस्था में आप जीरो बावन चौंतीस, बारह इकसठ जीरो और सत्रह चवालीस जीरो एन पी के घुलनशील खाद चला सकते हैं। इसके अलावा फल यानी फ्रूटिंग स्टेज पर आप जीरो जीरो पचास, magnesium sulphate, ammonium sulphate, humic acid, white potash, boron और कैल्शियम नाइट्रेट युक्त जैसी खाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करते हैं कीटनाशक के बारे में, तो डेलीगेट, अलिका, वेनेबिया, रोग और सोलेमन जैसी इंसेक्टिसाइड का आप वीकली स्प्रे कर सकते हैं, यानी हफ्ते में एक बार आपको एक एक हफ्ते के अंतराल पर स्प्रे करना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं फंगीसाइड, तो कवच, सेक्टिन, समीर, मैंकोजेब, एम पैंतालीस, टाकाप और रोको फफूंदनाशक जैसी फंगीसाइड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप स्टेप टू स्टेप जानकारी चाहते हैं, यानी कब कितनी मात्रा पर कौन सी दवाई, खाद, टॉनिक का इस्तेमाल करना चाहिए, तो हमने कुछ टाइम पहले ही मिर्च की A to Z video upload की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसको देख सकते हैं या फिर एंड स्क्रीन पर भी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा बात करते हैं लागत, तो फर्स्ट ईयर में यदि आप पहले पहले साल कर रहे हैं तो ड्रिप, मल्चिंग पेपर यानी सब कुछ खर्चा आपको खाद तक का लगभग डेढ़ लाख से एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये लग जाएगा और मुनाफा सब लागत को काटकर लगभग ढाई से तीन लाख रुपए आप सभी कॉस्ट को निकाल कर बचा सकते हैं। सेकेंड ईयर आपका बांस का खर्च का बच जाएगा, तार का बच जाएगा, रस्सी का बच जाएगा और ड्रिप का बच जाएगा। तो फर्स्ट ईयर में आपको ज़्यादा लागत लग सकती है, लेकिन सेकेंड ईयर में आपको काफ़ी कम लागत पर भी मिर्च की खेती कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं बांस के टुकड़े, तो बांस के टुकड़े लगभग देखिए बंधाई के लिए बांस के टुकड़ों की आवश्यकता होती है, लगभग एक हज़ार के आसपास बांस के टुकड़ों की आवश्यकता होती है। लगभग चार से पाँच पाँच फीट के बांस के टुकड़े होने चाहिए। देखिए किसान भाइयों, मिर्च की यदि संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप यदि आपको समझाया जाए तो काफ़ी लंबी हो जाएगी। एक वीडियो हमने बनाई है जिसमें लगभग 40 मिनट में A to Z जानकारी कवर करने की पूरी कोशिश की है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर उस वीडियो को देखें। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई सवाल हैं, सुझाव हैं या फिर डोज को लेके आप कंफ्यूज हैं तो हमारी मिर्च की A to Z संपूर्ण जानकारी वाली वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। यदि आपको यह वीडियो, यह जानकारी पसंद आती है तो किसान हित पर इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और महत्वपूर्ण और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।